जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में डिस्कस करने वाला tata power company के बारे में। देखिए, tata power में पिछले कुछ दिनों से जिस तरह से कंटिन्यूअस ग्रोथ देखा जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि 2025 तक यह स्टॉक 500 के पार चला जाएगा। तो यदि ऐसा सच है तो इसमें हमें इन्वेस्टमेंट करना बनता है, इसके बारे में हमें जानना और समझना चाहिए। तो इसीलिए इस वीडियो का फॉर्मेशन आज मैं किया हूँ। इसमें इसका कंप्लीट एनालिसिस करेंगे और जानेंगे जिस तरह से कंपनी काम कर रही है और क्या काम कर रही है उसके बारे में भी आपको बताऊँगा। उस हिसाब से क्या सच में 2025 तक इसका प्राइस 500 के पार जाने को लगता है या नहीं। देखिए, 2020 में जब कोरोना आया था तो उस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस काफ़ी कम चला गया था, टू डिजिट में। पिछले साल सौ रुपये के आसपास था, मार्च अप्रैल के आसपास, और अभी देखेंगे स्टॉक 300 के पार जाने के लिए तैयार है। यानी कि बहुत कम समय में इसने अपना अच्छा ग्रोथ दिखाया है और ऐसा इसलिए संभव हो पाया क्योंकि कंपनी का बिजनेस एक्सपेंडेशन हुआ है, कंपनी के बिजनेस का दायरा बढ़ रहा है, कंपनी लोगों की ज़रूरतों को समझते हुए उस क्षेत्र में काम कर रही है। अभी देखेंगे तो tata power जो कंपनी है सिर्फ पावर सेक्टर में ही बिलोंग नहीं करती है। वैसे तो पावर सेक्टर इसका मेन बिजनेस है ही, लेकिन इसके अलावा और भी तमाम सेक्टर में कंपनी कूद पड़ी है, उसके बारे में आपको बताऊंगा। फिलहाल समझिए कि tata power पावर का जनरेशन करती है, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन का काम खुद करती है। पावर जनरेशन में भी ये दो तरीके से पावर जनरेशन करती है, एक रिन्यूएबल एनर्जी से, दूसरा नॉन रिन्यूएबल एनर्जी से। नॉन रिन्यूएबल एनर्जी जैसे हो गया कोयला से जो बिजली बनाया जाता है जिसको थर्मल पावर प्लांट कहते हैं, और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी हो गया जिसमें company wind turbine, solar power panel से बिजली तैयार करती है। अब यदि इसकी कैपेसिटी की बात करें, कितनी कैपेसिटी की यह बिजली जनरेट करती है, चूँकि कैपेसिटी जितना ज़्यादा होगा कमाई भी उतनी ही ज़्यादा होगी। तो यदि रिन्यूएबल एनर्जी से देखें तो रिन्यूएबल एनर्जी से जो टोटल बिजली यह जनरेट करती है वो, वो है तकरीबन चौंतीस सौ मेगावाट। बिजली को जो मापने की इकाई होती है उस मेगावाट में होती है। और जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी से टोटल पावर जनरेट करती है कंपनी वो है दस हज़ार एक सौ पंद्रह मेगावाट, यानी कि एक ठीक ठाक इसकी कैपेसिटी है बिजली जनरेट करने की। और इस कंपनी का टारगेट है कि 2025 तक 60 परसेंट बिजली सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी से तैयार किया जाए, जो कि अभी करंट समय में देखेंगे तो सिर्फ 16 परसेंट यानी कि 16 परसेंट के आसपास है। ये तो हो गया इसकी कैपेसिटी की बात। अब यदि अदर बिजनेस की बात करें, कंपनी और किस किस सेगमेंट में काम कर रही है, तो देखेंगे इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन बैठा रही है, क्योंकि आपको पता है इलेक्ट्रिक व्हीकल का ज़माना आ गया है, अब गाड़ियाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल चलती है। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज करने के लिए जो चार्जिंग स्टेशन होते हैं वो काम बड़े पैमाने पर ये जो tata power company है कर रही है और इसमें ये कंपनी नंबर वन है। तीन सौ बावन शहरों में ये कंपनी तकरीबन बाईस सौ चार्जिंग पॉइंट यानी कि चार्जिंग स्टेशन बैठा चुकी है, मतलब काफ़ी बड़े पैमाने पर कंपनी काम कर रही है। इसके अलावा देखेंगे तो सोलर रूफ इंस्टॉलेशन में भी ये कंपनी नंबर वन है। और इसके अलावा आपको बताएं तो वाटर पंप इंस्टॉलेशन में भी ये कंपनी बहुत जोर शोर से काम कर रही है और इन तीनों सेगमेंट में कंपनी भी नंबर वन है। अब इसके अलावा यदि बात कर लें कंपनी की जो रेवेन्यू, जो कमाई होती है, जब बिजनेस का दायरा बढ़े तो कमाई भी बढ़ना चाहिए और इसके बारे में हमें जानना चाहिए। तो tata power की अगर कमाई की बात करें तो वर्तमान में देखेंगे इसका सैंतीस परसेंट जो रेवेन्यू प्राप्त होता है वो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी जिससे पावर जनरेट करती है यानी कि थर्मल पावर प्लांट से, उससे होता है। उसके बाद सोलह परसेंट जो कंपनी की कमाई होती है रिन्यूएबल एनर्जी से जो पावर प्रोड्यूस करती है, जो पावर जनरेट करती है, उससे होती है।
बाकी के छियालीस परसेंट जो बिजनेस जो इसका कमाई होता है ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन से होते हैं। देखिए ट्रांसमिशन एक बात आप समझिए, पावर जनरेशन मतलब कंपनी बिजली बनाती है, कोयला से बनाए या सोलर पावर पैनल से बनाए, उसके बाद उस बिजली को ट्रांसमिट किया जाता है। जो आप बड़े बड़े तार के जरिए देखते हैं बिजली पहुंचाई जाती है पावर हाउस तक, उसको ट्रांसमिशन कहते हैं। तो ये ट्रांसमिशन का काम और पावर हाउस से फिर लोगों के घरों तक बिजली पहुँचाने का काम डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है। ये ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन दोनों काम tata power खुद ही करती है और इससे इस कंपनी की कमाई छियालीस परसेंट के आसपास होती है। अब इसके अलावा देखेंगे तो एक परसेंट जो कमाई होता है वो जैसे मैंने कहा कि सोलर रूफ इंस्टॉलेशन में और water pump solar water pump installation का जो कंपनी काम करती है, इससे तकरीबन एक परसेंट के आसपास सभी इस कंपनी की कमाई होती है। तो यह तो अपने देश की कमाई और काम के धंधे की बात होगी। यदि विदेशों में देखें तो विदेशों में एक कंपनी जॉर्जिया, भूटान और कोलंबिया जैसे देशों में हाइड्रो पावर प्लांट के जरिए बिजली बनाती है और इंडोनेशिया में थर्मल पावर प्लांट से बिजली जनरेट करती है। इसके अलावा यह कंपनी सिंगापुर, मॉरिशस, दक्षिण अफ्रीका में भी इस कंपनी का ऑफिस है, जो कि ठीक ठाक शहर में है, देशों में है। तो ये काफ़ी गर्व की बात है tata power company के लिए और इस कंपनी के इन्वेस्टर्स के लिए भी। अब देखिए कंपनी का जो फ्यूचर प्लान है, ये फ्यूचर प्लान ये है कि कंपनी 2030 तक चाहती है कि 80 परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी से बिजली प्राप्त करे। जैसे मैंने बताया 2025 तक इसका टारगेट है 60 परसेंट और 2030 तक 80 परसेंट पूर्ण रूप से रिन्यूएबल एनर्जी से बिजली बनानी चाहती है और 2045 तक पूरी तरीके से क्लीन एनर्जी जनरेट करना चाहती है कंपनी, यानी कि 2045 तक कंपनी सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी से बिजली बनाएगी। हम जानते हैं कि जो कोयला है, जो कुछ कोयला से बिजली बनाते हैं, एक समय ऐसा है कोयला खत्म हो जाएगा, क्योंकि कोयला non renewable source of energy है। अब देखिए इसके अलावा है कंपनी के ऊपर कर्जा बहुत है, चूँकि पावर सेक्टर की ये सिर्फ इकलौती कंपनी नहीं है जिसके ऊपर कर्जा है। अडानी पावर भी देखेंगे उसके ऊपर भी कर्जा है। इसके इस तरह की जो कंपनियां होती हैं इनमें प्लांट बैठाने में, कार्य करने में पैसों की काफ़ी ज़रूरत होती है, इसलिए इनके ऊपर कर्जा होता है, लेकिन ये चिंता की बात नहीं है। इस कंपनी का टारगेट है कि डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 1.5 से भी कम किया जाएगा, रिटर्न ऑन इक्विटी आने वाले कुछ सालों में बारह परसेंट से अधिक किया जाएगा और कंपनी इस पर काम कर रही है और काम कर रही है तभी कंपनी का क्वार्टर टू क्वार्टर पिछले कई क्वार्टर से देखेंगे तो कमाई बढ़ रहा है धीरे धीरे और कमाई के साथ कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ रहा है। दोनों चीज़ें जब कंटिन्यूस में बढ़ रही है तो धीरे धीरे कर्जा भी कम हो जाएगा। कर्जा कोई बड़ी बात नहीं है टाटा जैसी कंपनी के लिए। तो उम्मीद करता हूँ tata power के बारे में मैंने जो बातें आपको बताई आप समझ पा रहे होंगे। बिजनेस मॉडल इसका आपको पसंद आया होगा, आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करने के बारे में जरूर सोचना चाहिए। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने का डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप Angel One के साथ अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।